हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल में। मैं पुष्पा आपके सामने और एक रेसिपी के साथ आ गई हूँ। आज का जो रेसिपी है, लहसुन का चटनी है। लहसुन का चटनी कैसे बनाते हैं, झटपट जब का जब कैसे बनाते हैं, मैं आप लोगों को इजी तरीके से बताती हूँ। यहाँ पे मैं दो लहसुन लिया है, आधा चम्मच जीरा लिया है और मोटा नमक लिया है और तीन चम्मच उतना लाल मिर्ची पाउडर लिया है। मैं लाल मिर्ची पाउडर मिक्सी में डाल देती हूँ। जब भी भी आपको भूख लगे, बनाने के लिए टाइम नहीं है तो इस तरह से बना देते झटपट बन जाता है। तब का तब बना तो इतना अच्छा टेस्ट रहता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। मिर्ची पाउडर डाल चुकी हूँ मैं। अभी इसमें जीरा डालती हूँ, जीरा और मोटा नमक। मोटा नमक ही लीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट रहता है इस चटनी में। जीरा को मैं फ्राई नहीं किया, इस ऐसी डाल दिया। और एक पाव चम्मच से भी कम मेथी के दाने डाल रही हूँ और एक पाव चम्मच उतना धनिया, लहसुन के कलियाँ भी डाल देती हूँ। मैं छिलटे के साथ लगा दिया है, छिलटा निकालने की ज़रूरत नहीं है। अभी इसको मैं मिक्सी में पाउडर बना देती हूँ। मैं पाउडर बना चुकी हूँ, देखिए झटपट एकदम फटाफट बनने वाला है ये। और यकीन मानिए बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। अभी हम इसको तड़का लगा देते हैं। तड़के के लिए दो चम्मच उतना तेल ले लेते हैं। यहाँ पे मैं पल्ली का तेल लिया है, चाहिए तो आप नॉर्मल तेल भी ले सकते हैं, मगर पल्ली का तेल से बहुत अच्छा टेस्ट बनता है, इसलिए मैं पल्ली का तेल डाला है। और एक थोड़ा सा हींग डाला है मैंने। हींग थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। उसके बाद एक पाव चम्मच उतना राई और एक पाव चम्मच उतना जीरा डालते हैं। आप लोग चाहिए तो उड़द दाल भी डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा इसे फ्राई होने देते हैं। और उसके बाद में मैं लहसुन डाल रही हूँ। लहसुन के कलियाँ में छिलटा निकाला है, इसका स्किन निकाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा करे पत्ता डाला है और दो लाल मिर्ची लिया है। इन सभी को अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। लो फ्लेम में लगाइए, वरना लाल मिर्ची और करे पत्ता जल जाता है। अभी जो पाउडर हम बना चुके हैं लहसुन का, इसमें डाल देते हैं। डाल दे के अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं।
देखिए, अब मैं यहाँ पे दो चम्मच तेल लिया है। अगर आप लोग चाहिए तो और एक चम्मच ऐड कर सकते हैं। ये डोसा, इडली और गरम गरम चावल के साथ एक चम्मच घी डाल के खाइए, इतना अच्छा टेस्ट रहता है। आप लोग ये ज़रूर ट्राई करिए। मैं कप में सर्व करके बताती हूँ आप लोगों को। देखिए, फाइनली लहसुन का चटनी बन चुका है, एकदम मज़ेदार का। इसे बनाने के लिए सिर्फ दो से तीन मिनट लगते हैं, फटाफट बन जाता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना भूलिए मत। जो भी वीडियो बनाऊंगी ताकि आप लोगों तक पहुंच सके। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद दोस्तों।